जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crazy GkTrick चैनल पर। मैं हूं आप सभी का राजा गुप्ता, एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आप सभी के सामने हाजिर हूं। और आज का जो टॉपिक है वो है Oscar Award 2023। दोस्तों 95 नंबर के Oscar Awards की घोषणा हो गई है। बहुत सारे प्रश्न इस टॉपिक से पूछे जाते हैं और बहुत सारे ऐसे भारत में लोग हैं जो चाहते हैं इस टॉपिक को बहुत ही सरल भाषा में समझना। तो ये जो सेशन है दोनों प्रकार की ऑडियंस के लिए बनाया गया है ताकि आपको हर एक कॉन्सेप्ट आप समझ सके Oscar Awards के बारे में। यहां से हर एग्जाम में दो नंबर तो आपके पक्के हैं क्योंकि इससे प्रश्न आता है। दोस्तों मैंने इस सेशन को इस प्रकार से डिजाइन किया है, यहां पर आपको कंप्लीट थ्योरी मिलेगी, यहां पर आपको एमसीक्यू मिलेगा, यहां पे आपको ट्रिक मिलेगी और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो सेशन है हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको उपलब्ध करवाया जा रहा है ताकि आपको आसानी से दोनों भाषा में आप समझ पाएं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं Oscar Awards के बारे में। दोस्तों 95 नंबर का जो Oscar Award है, ये जो अवार्ड है याद रखिएगा किसके द्वारा दिया जाता है, किस देश के द्वारा दिया जाता है, तो अमेरिका के द्वारा। तो ये Oscar Award जो है हॉलीवुड का सबसे प्रतिष्ठित मोस्ट प्रेस्टीजियस अवार्ड कहलाता है। ये सिनेमा जगत का सबसे बड़ा अवार्ड यदि आपसे पूछा जाए तो आप बताइए Oscar Award है। दोस्तों इसे हम एक और नाम से जानते हैं, तो Oscar Awards को हम academy awards भी कहते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि Oscar Awards को एक और नाम बताएं तो एक और नाम है इसका academy award. देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, अमेरिका के द्वारा। तो अमेरिका में हर साल एक अवार्ड फंक्शन होता है जिसे हम Oscar Awards कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इसका आयोजन कौन करता है, तो इसका आयोजन करता है Academy of Motion Picture Arts and Sciences. ठीक है, तो इसके लिए एक यहां पर संस्था है जिसे हम बोलते हैं Academy of Motion Pictures Arts and Sciences, इसके द्वारा प्रदान किया जाता है। देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है इसकी शुरुआत कब से हुई है, तो 1929 से इसकी शुरुआत हुई है पहले academy awards की। अब आप इसे कैसे याद करेंगे, कैसे रिलेट करेंगे, तो दोस्तों 1919 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था, तो ठीक 10 साल बाद Oscar Award स्टार्ट किए गए हैं। और 1929 में भी ग्रेट डिप्रेशन आया था, पूरी दुनिया में एक आर्थिक मंदी आई थी जिसे हम ग्रेट डिप्रेशन कहते हैं। उसी वर्ष से Oscar Award देने की घोषणा हुई थी। ओके दोस्तों, जब इसकी शुरुआत हुई थी तब इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं था, ये 270 लोग इसमें शामिल हुए थे, धीरे-धीरे बहुत पॉपुलर हो गया। तो दोस्तों हॉलीवुड रूजवेल्ट होटल में ये Oscar Award की सेरेमनी हुई थी, मात्र 15 मिनट की सेरेमनी हुई थी। एक प्राइवेट डिनर पार्टी ऑर्गेनाइज किया गया था जिसमें 270 लोग शामिल हुए थे। आम जनता को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था, धीरे-धीरे बहुत फेमस हो गया।
दोस्तों, जो पहले Oscar Awards होते थे वो केवल 12 कैटेगरी में दिया जाता था, इसमें दो स्पेशल सम्मान थे, लेकिन प्रेजेंट में 24 कैटेगरी में दिया जाता है। लेकिन मैं आपको केवल इंपॉर्टेंट कैटेगरी बताऊंगा ताकि आपके दिमाग में इतना ज्यादा प्रेशर ना हो। जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम के दृष्टि से जरूरी है, वही बात करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जब ये स्टार्ट हुआ था तो ये सेरेमनी केवल 15 मिनट की थी, 270 लोग इसमें इकट्ठा हुए थे और इस academy awards के जो सबसे पहले प्रेसिडेंट थे वो थे डगलस फेयरबैंक्स। क्या नाम था इनका? Douglas Fairbanks. आपको इसकी pdf हमारे एप्लीकेशन, हमारे टेलीग्राम दोनों जगह उपलब्ध करवा दी जाएगी। दोस्तों, Oscar Award का उद्देश्य क्या होता है? तो जितने प्रकार के आर्टिस्ट हैं दुनिया में, उन सबको प्रोत्साहन देना, उनका सम्मान करना, उन्हें प्रमोट करना। धीरे धीरे जैसा कि मैंने आपको बताया कि Oscar Award पॉपुलर होना स्टार्ट हुआ 1930 में सबसे पहली बार रेडियो के माध्यम से ये आम जनता तक पहुंचाया गया। किसके माध्यम से? रेडियो के माध्यम से 1930 में ब्रॉडकास्ट किया गया। इसके बाद एक और स्टेपिंग स्टोन हुआ 1953 में। तो 1953 में रेडियो की जगह टेलीविजन का इस्तेमाल किया जाने लगा और टेलीविजन में पहली बार अवार्ड समारोह दिखाया गया, टीवी पर टेलीकास्ट किया गया। अब Oscar Award का प्रसारण 200 से भी ज्यादा कंट्रीज में ये किया जाता है, लाइव होता है। अब ये वर्ल्ड फेमस हो चुका है। दोस्तों, अब आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि जो पहला Oscar Award था उसे किसने जीता था। अब आपको यहां पर इमेजिन करना है, जो भी मैं आपको बताऊंगा उसका इमेजिनेशन करना है। इमेजिन करेंगे तो आपको नाम जल्दी याद हो जाएगा, ट्रिक्स भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले एक्टर थे, बेस्ट एक्टर का अवार्ड जिसे मिला है वो है एमिल जनिंग। क्या नाम है इनका? एमिल जनिंग। अब आप इनको ऐसे याद करेंगे, कोई एनिमल था जिसे पहला अवार्ड मिला था तो एनिमल से आपको एमिल याद आ जाएगा। इनकी फिल्म का नाम था the last command और the way of all flesh. इसके लिए इन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था। अब दोस्तों यहाँ पे बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जान लेते हैं। तो दोस्तों पुरुषों को तो हमेशा तवज्जो दी जाती है, लड़कियों को, महिलाओं को इग्नोर किया जाता है, ऐसा आमतौर पर धारणा भी है जिसे हमें हटाना है। तो बेस्ट एक्ट्रेस को इस बार इग्नोर नहीं किया गया। तो जेनेट गैन्योर, इग्नोर से आपको याद आएगा जेनेट गैन्योर, यही इसकी ट्रिक थी। तो जेनेट गैन्योर को सबसे पहला बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। इनके फिल्म का नाम था the seven heaven, street angel और सनराइज। दोस्तों इसके अलावा डायरेक्शन के लिए भी अवार्ड दिए गए। डायरेक्शन के लिए दो अवार्ड दिए गए। इसमें था फ्रैंक बोरजोगे और एक कॉमेडी पिक्चर थी जिसके लिए ये अवार्ड मिला था। तो आप समझ गए होंगे, पूरी हिस्ट्री मैंने आपको समझा दी अच्छे से।
अब दोस्तों भारत की बात करते हैं। देखिए, बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज की कैटेगरी में भारत की एक फिल्म आई, नॉमिनेट की गई, हालांकि इसको पुरस्कार नहीं मिला। आप सभी को पता होगा, बहुत फेमस फिल्म थी मदर इंडिया। तो 1958 में महबूब खान की फिल्म थी मदर इंडिया, जिसे best foreign language film category में नॉमिनेट किया गया। हालांकि ये केवल एक वोट से पीछे रह गई, नाइट्स ऑफ कैबेरिया इससे एक वोट से पीछे रह गई और ये जीत नहीं पाई। बट पहली जो नॉमिनेट की गई थी वो थी मदर इंडिया। कब की गई थी? 1958 में। दोस्तों ऐसे बहुत सारी फिल्में नॉमिनेट की गई, लेकिन मैं सबका नाम आपको नहीं बताऊंगा ताकि आपका लेक्चर बहुत शॉर्ट एंड स्वीट हो। जो इंपॉर्टेंट है उसे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहला Oscar Award किसने जीता था? तो ये था नाम भानु अथैया का। 1983 में भानु अथैया ने फिल्म गांधी के लिए यह अवार्ड जीता। और देखिए किस कैटेगरी में, बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन में यह अवार्ड जीता। 1992 में सत्यजीत रे, इन्हें क्या किया गया? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके बाद 2009 में Resul Pookutty slum dog millionaire के लिए अवार्डेड किया गया, बेस्ट साउंड मिक्सिंग के लिए जीता था। फिर ए आर रहमान, आप सभी जानते हैं ए आर रहमान और गुलजार, इन दोनों को स्लम डॉग मिलीनियर के लिए नॉमिनेट किया गया, फिर इन्हें अवार्ड भी मिला। बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग और बेस्ट ओरिजिनल स्कोर के लिए ए आर रहमान को अवार्ड मिला है। इसके बाद जो नाम आता है 2009 से लेके अब 2023 में भारत को Oscar Award मिला है। केवल 5 लोग थे और 5 के बाद छठवां और सातवां दो इस बार Oscar Award भारत को मिले हैं। naatu naatu आप लोगों को मैं बताऊंगा। देखिए जितने भी इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं उनके लिए इस वाली स्लाइड में, इस वाली स्लाइड को वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको pdf भी मिल जाएगा। फिर मैं आगे बढ़ूंगा। चलिए मैं आगे चलता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे। तो इस बार का यदि आपसे पूछा जाए कि Oscar Award का कौन सा एडिशन था, तो आप बताएंगे 95 नंबर का Oscar Award दिया गया है और 12 मार्च 2023 को इसकी घोषणा हुई। लोकेशन क्या थी? अमेरिका थी। अमेरिका में कहां पर? लॉस एंजलिस में। इस बार के होस्ट कौन थे? तो इनका नाम है जिमी किमेल। दोस्तों एक स्पेशल बात जो आपको जानना चाहिए, दीपिका पादुकोण की यहां पर हम बात करेंगे। 2023 में इन्हें इनवाइट किया गया Oscar Award को प्रेजेंट करने के लिए। दोस्तों दीपिका पादुकोण ये फीफा वर्ल्ड कप में कतर में ये गई थी, तब भी इन्हें इनवाइट किया गया था। इन्होंने फीफा वर्ल्ड कप की ट्रॉफी का इनोग्रेशन किया था, जो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है अपने आप में।
दोस्तों, इस अवार्ड में एक स्पेशल बात और है, इस बार रेड कारपेट की बजाय शैंपेन कलर के, यानी शैंपेन कलर जिस प्रकार का होता है उस प्रकार का कारपेट बिछाया गया था। अब दोस्तों 2023 में कौन-कौन सी फिल्म थी या कौन-कौन से गाने थे जिसे नॉमिनेट किया गया, भारत की कहां पे एंट्री हुई? तो ट्रिपल आर मूवी का गाना है naatu naatu, हिंदी में नाचू नाचू है वो। तो बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में पहला नॉमिनेशन इसे मिला था। क्लियर है दोस्तों? दूसरा नॉमिनेशन दिया गया था शौनक सेन की All That Breathes best documentary feature category में। हालांकि ये रेस से बाहर हो गई, इसे अवार्ड नहीं किया गया, नॉमिनेट किया गया। दोस्तों किसी भी फिल्म को पहले शॉर्टलिस्ट किया जाता है, रिमाइंडर लिस्ट में डाला जाता है, फिर आखिरी में नॉमिनेट किया जाता है, फिर लास्ट में रिजल्ट होता है। ये प्रक्रिया होती है एक Oscar Awards के विनर की। ऐसा नहीं होता कि बस हमने सिलेक्ट कर दिया। 301 फिल्मों को नॉमिनेट किया गया था, शॉर्ट नॉमिनेट नहीं शॉर्टलिस्ट किया गया था, उसके बाद फिर चूज किया जाता, लास्ट में वोटिंग प्रोसेस होती है। वो बहुत लंबी प्रक्रिया है, मैं उस पर नहीं जा रहा। बस आप सिंपल सी भाषा में समझ जाएं, अगर आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, एसएससी, यूपीएससी, कोई भी पेपर दे रहे हैं आप, तो आप डायरेक्ट आप, आप जो है आईएएस नहीं बन जाओगे। पहले आप क्या करोगे, एलिजिबल होगे, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है, जब आप उसे फुलफिल कर लोगे तो फिर आप शॉर्टलिस्ट होगे, इंटरव्यू होगा, लास्ट में आप विनर बनते हो। तो एक प्रोसेस होती है हर एक फिल्म की। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म बनी है द एलिफेंट विस्पर्स, और इसे नॉमिनेट भी किया गया था, इसने अवार्ड जीता है। तो द एलिफेंट विस्पर्स को मिला है। इसकी मैं ट्रिक भी आपको बताऊंगा। आपको इमेजिन करना है कि कोई एलिफेंट है जो आपका दोस्त है, आप उसके कान में जाके विस्पर कर रहे हैं। विस्पर मतलब होता है फुसफुसाना। अभी आगे भी हम जानेंगे। अब आइए जानते हैं Oscar Award 2023 के Winners के नेम के बारे में। तो सबसे पहला है बेस्ट पिक्चर। तो बेस्ट पिक्चर मिला है Everything Everywhere All at Once. तो दोस्तों मैं Oscar Awards के बारे में आपको एवरीथिंग बता रहा हूं, एवरीवेयर जो, जो भी जानकारी थी वो बता रहा हूं। तो आपको याद रखना है, Raja Sir ने Oscar Award के बारे में हमें एवरीथिंग बता दिया, तो एवरीथिंग से आप याद रखिएगा best picture Everything Everywhere All at Once को मिला है। इसके निर्देशक हैं डैनियल क्वान और डैनियल शनर्ड। ठीक है, ये देश जो है जहां पे फिल्म है, जिस फिल्म रिलेटेड है, ये है यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। दोस्तों सबसे ज्यादा नॉमिनेशन भी इस फिल्म को मिली थी, ग्यारह नॉमिनेशन इसे मिले थे और सात सात इसमें जीत मिली है दोस्तों, सात बार यानी इसने अवार्ड को जीता है। मैक्सिमम नॉमिनेशन और मैक्सिमम अवार्ड दोनों इसको जाता है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो ये है ब्रेंडन फ्रेजर। अब दोस्तों इनके नाम को याद करने की बहुत ही अच्छी से इंटरेस्टिंग सी ट्रिक बनाई है। ब्रेंडन फ्रेजर लिखा हुआ है। देखिए ब्रेंडन बोलने पर ब्रेड आ रहा है और फ्रेजर बोलने पे आ रहा है फ्रीजर। तो हम लोगों ने फ्रिज में रख दिया ब्रेड, हम लोगों ने फ्रिज में रख दिया ब्रेड, तो फ्रिज से फ्रेजर रख दिया ब्रेड ब्रेंडन। तो इस प्रकार से इमेजिन करना है कि हमने फ्रिज में रख दिया ब्रेड, तो फ्रीजर से फ्रीजर से फ्रेजर और ब्रेड से ब्रेंडन। दूसरी सबसे बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड मिला है मिशेल यो को। फ़िल्म का नाम है everything everywhere all at once. इनकी फ़िल्म का नाम है the well. Well तो आपको याद रहेगी, सबसे बड़ी मैमल है। इनकी फ़िल्म का क्या नाम है? वेल, the well, ठीक है। तो दोस्तों everything everywhere all at once के लिए मिशेल यो को मिला है। अब आपको मिशेल ओबामा को याद करना है, ठीक है। बराक ओबामा की वाइफ रिलेट करना है आपको, तो उनको मिला है, तो आप एग्जाम में आएगा तो आप बेस्ट एक्ट्रेस का भी टिक कर दोगे। बेस्ट अंतरराष्ट्रीय फ़िल्म घोषित हुई है all quiet on the western front. देखिए बाफ्टा अवार्ड्स भी इन्हें मिला था, मैंने आपको current affairs में बताया था। जर्मनी की मूवी है, इसमें यह बताया गया है इस फ़िल्म में कि जर्मनी को ही दोषी ठहराया गया, वेस्टर्न फ्रंट क्या गलत कर रहा था उसको सबने इग्नोर कर दिया, सब चुप रहे। तो इस कहानी से आपको याद रहेगा बेस्ट इंटरनेशनल फ़िल्म इसे मिला है। इसके निर्देशक का नाम है एडवर्ड बर्जर। बेस्ट डायरेक्टर घोषित हुए हैं डेनियल नॉन, डेनियल शिनर्ट। देखिए यहाँ पे डायरेक्टर बोलने पर आ रहा है डायरेक्टर और डेनियल नॉन, नॉन से आपको याद रखना नॉन वेज। बहुत सारा भारत में गलत तरीके से नॉनवेज बनता है, अगर नॉनवेज खाएँगे तो डाई हो सकते हैं, हम मर सकते हैं। तो डायरेक्टर से आपको याद रखना है नॉनवेज अगर हम खाएँगे तो डैनियल नॉन का नाम आपको याद आ जाएगा और डैनियल शिनर्ट का भी, ठीक है। चलिए बेस्ट एनिमेटेड फीचर फ़िल्म घोषित हुई है, वो है गुइलार्मो डेल टोरो पिनोचियो। दोस्तों आप लोगों ने अपने, यानी जब आप छोटे थे तब आप लोगों ने एक कार्टून देखा होगा पिकाचू, तो कुछ नाम इससे रिलेटेड आ रहा है, पिकाचू, पिना पिनाचियो, ऐसे आप याद रखोगे तो आपको बेस्ट एनिमेटेड फीचर फ़िल्म का नाम याद आ जाएगा। बेस्ट सहायक अभिनेता है के हुए क्वान, बेस्ट सहायक अभिनेत्री है जेमी ली कार्टिस, ठीक है।
Best documentary feature film बनी है नवलनी और बेस्ट सिनेमेटोग्राफर है James Friend. Best visual award, अब देखो विजुअल अगर आप लोगों ने अवतार मूवी देखी होगी तो उसको कितना अच्छे से उसको ग्राफिक्स के माध्यम से विजुअली कितना अच्छा पेश किया गया था। Avatar the way of water अभी फ़िल्म रिलीज़ हुई थी, काफ़ी हिट हुई है। बेस्ट फ़िल्म एडिटिंग मिला है everything everywhere all at once, जिसे बेस्ट फ़िल्म का भी अवार्ड मिला है। बेस्ट एनिमेटेड शॉर्ट फ़िल्म है the boy the mole the fox and the horse, ठीक है। बेस्ट कॉस्ट्यूम डिज़ाइन, तो आप लोगों की एक फेवरेट मूवी है Wakanda forever, Black Panther का रोल है, उसके लिए रूथ ई कार्टर को बेस्ट कॉस्ट्यूम डिज़ाइन का अवार्ड मिला है। अब दोस्तों बात करते भारत के विजेताओं की, तो भारत को दो अवार्ड मिले हैं। सबसे पहला अवार्ड है best original song Naatu Naatu triple R movie के लिए। इसके संगीतकार याद रखिएगा, संगीत और आवाज़ किसने दी है, तो संगीत दिया है एम एम कीरावानी। और देखिए इसके पहले गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी इसे मिल चुका है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी इसे मिल चुका है। क्लियर है दोस्तों? आवाज दिया कौल भैरव और राहुल सिप्ली गुंज ने। दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अभिनेता कौन है, आप सभी को पता है इनके बारे में, रामचरण है और जूनियर एनटीआर है। इस सॉन्ग को गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी मिल चुका है। दोस्तों इसकी जो शूटिंग थी, आपको एक विशेष बात बता देता हूं, राष्ट्रपति का ऑफिशियल निवास है, इसे बोलते हैं मैरिंस्की पैलेस। यहां पर शूटिंग हुई थी, जो आपने इसके पीछे बैकग्राउंड में देखा था, तो वो जो सीन है वो यूक्रेन के प्रेसिडेंट का आधिकारिक निवास है, ऑफिशियल रेसिडेंस है, वहाँ पर इसकी शूटिंग हुई थी। दोस्तों यहाँ पर देखिए आप, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फ़िल्म किसको मिला है, तो ये है द एलिफेंट विस्पर्स। ये दूसरा अवार्ड भारत को मिला है, ये है द एलिफेंट विस्पर्स. अब आपको ऐसे याद रखना है कि कोई आपका जो एलिफेंट है, दोस्त है, वो हाथी है, और उसको आप कुछ कान में कह रहे हैं, ऐसा इमेजिन करना, विस्पर कर रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली कहानी भी यही है। इस डॉक्यूमेंट्री मूवी में एक अनाथ बच्चा है और उसके हाथी के बीच में जो रिलेशन है वो किस प्रकार से उसका केयर करता है, देखभाल करता है, उसके बंधन के बारे में इस फ़िल्म में बताया गया है। शॉर्ट फ़िल्म इसे क्यों कहा जाता है? 41 मिनट्स की मूवी है, एक लघु डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म है। दोस्तों सबसे अधिक नॉमिनेशन वाली फ़िल्म है, जैसा कि मैंने आपको बताया, एवरीथिंग एवरीवेयर 11 बार नॉमिनेट किया गया था इसे। इसके अलावा सबसे ज्यादा अवार्ड जिसने जीता है नॉमिनेशन के दौरान वो है everything everywhere all at once. ये पहले भी मैं आपको बता चुका हूं। सेकंड नंबर पे थी all quiet on western front.
दो है नॉमिनेशन the well के। तो दोस्तों यहाँ पर कैसी लगी आपको थ्योरी, आपने कैसे हर एक बात को समझा, हिस्ट्री आपने जाना, यहाँ पर हमने ऑस्कर अवार्ड्स के बारे में सारी डिटेल्स को कवर किया। अब दोस्तों हम एमसीक्यू सेशन कराने वाले हैं आपको, जहाँ पर हम 15 क्वेश्चंस को देखेंगे, आपने कितने ध्यान से सेशन को सुना है। तो दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जानकारी बता दूँ एमसीक्यू कराने से पहले, हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर आपको साइंस का Quiz मिलेगा, पॉलिटी का Quiz मिलेगा, हिस्ट्री का Quiz मिलेगा, अलग-अलग सब्जेक्ट्स का। और यहीं पर हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर हर एक सब्जेक्ट की पॉलिटी, इंडियन ज्योग्राफी, साइंस सबकी ई बुक अवेलेबल है। आप इन सभी ई बुक्स को देख सकते हैं, एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। इसके अलावा दोस्तों Crazy GkTrick एप्लीकेशन के अलावा हमारा एक और एप्लीकेशन जिसे हम बोलते हैं रूट एप्लीकेशन, आप इसे सर्च करिएगा गूगल प्ले स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अभी यूपी जीके का एक रिकॉर्डेड बैच हमने लॉन्च किया है, आप इस रिकॉर्डेड बैच को देख सकते हैं। स्टडी मटेरियल, मॉक टेस्ट सब कुछ कवर किया गया है। आप जब इसे परचेस करते हैं तो कूपन यूज कर लीजिएगा R G C G T Raja Gupta Crazy GK Trick, तो आपको एक भारी डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अनमोल मैम इंग्लिश फैकल्टी हैं जो इंग्लिश पढ़ा रही हैं और रजिस्ट्रेशन अभी ओपन है। आपको लाइव क्लास भी मिलेगा, रिकॉर्डेड क्लास भी मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा, एक साल की वैलिडिटी मिलेगी। भारत के हर वो एग्जाम जहां पर इंग्लिश आती है, इसको इस प्रकार से डिजाइन किया गया है ताकि आपकी इंग्लिश बहुत ही स्ट्रांग हो जाए और आप हर एक एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएं। तो ये सारी फैसिलिटीज हमारे रूट एप्लीकेशन पर मौजूद है, उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं एमसीक्यू, जो भी आपने पढ़ा है बहुत ध्यान से, आइए देखते हैं आपने कितने अच्छे से पढ़ा है। Oscar Award किस देश के द्वारा दिया जाता है? तो Oscar Award को किस देश के द्वारा दिया जाता है? America. In which year Oscar award started? तो Oscar Award की शुरुआत 1929 में हुई थी, आपको याद आ रहा होगा। भानु अथैया को किस वर्ष ऑस्कर पुरस्कार मिला था? तो 1983 में। इसी वर्ष हमने क्या जीता था? हमने अपना पहला वर्ल्ड कप जीता था, ओडीआई वर्ल्ड कप जीता था, याद है आप लोगों को? लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से ऑस्कर में किस भारतीय को सम्मानित किया गया है? ऑनरेरी अवार्ड जो मिला है वो किसे सम्मानित किया गया है? सत्यजीत रे को। ए आर रहमान को किस वर्ष बेस्ट ओरिजिनल के लिए क्या मिला है? Oscar Award मिला है 2009 में। ठीक है, चलिए 2023 में Oscar Award का कौन सा एडिशन आयोजित किया गया? तो फ्रेंड्स इस बार का कौन सा एडिशन था? 95 नंबर का एडिशन था। Oscar Award 2023 समारोह का आयोजन अमेरिका के किस शहर में किया गया? तो फ्रेंड्स कहां पर किया गया है? लॉस एंजलिस में।
Which Indian actress has presented the award in Oscar award 2023? तो किसने प्रेजेंट किया अवार्ड को? प्रियंका चोपड़ा नहीं, दीपिका पादुकोण ने। Who has received the best picture award at the Oscar award 2023? तो ये मिला है everything everywhere all at once को। Who has got the best actor award in Oscar award? तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड आपको याद आ रहा है कुछ? देखिए ऑप्शन में, क्या आप बता पा रहे हैं? अगर आप बता पा रहे हैं तो यानी कि आपको अच्छे से पढ़ाया है। तो ये है ब्रेंडन फ्रेजर। Oscar Award 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है मिशेल यो को। Oscar Award 2023 में सबसे ज्यादा नॉमिनेशन किस फिल्म को मिला है? तो आपको पता है everything everywhere all at once को। Which is the most awarded film in Oscar? तो सबसे ज्यादा अवार्ड किसको मिला है? 7 अवार्ड मिले हैं everything everywhere all at once को। The elephant whispers को Oscar Award 2023 में सबसे बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड मिला। It is a film of how many minutes? कितने समय की मूवी है ये? शॉर्ट फिल्म है तो ये 41 मिनट्स की है। बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड किससे मिला है? Who has received the award for best original song? तो ये है naatu naatu. तो कैसा लगा आप लोगों को सेशन, जरूर कमेंट बॉक्स पे बताइएगा। और अगर आपको अच्छा लगा है सेशन तो अपने सभी दोस्तों को शेयर करिएगा। आज का सवाल है Oscar Award किस देश के द्वारा दिया जाता है? आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे लिखना है। दोस्तों आपको पहचानना है ये इमेज किस व्यक्ति की है और इनके बारे में आपको 3 से 4 लाइन लिखनी है। दोस्तों इसके अलावा आप मुझे फॉलो कर सकते हैं डेली Current affairs के लिए, वीकली Current affairs के लिए, मंथली Current affairs के लिए, ईयरली Current affairs के लिए, भारत के हर राज्यों के Current affairs के लिए। Current affairs यानी आप समझ सकते हैं Raja Gupta Sir, आप मान सकते हैं क्योंकि मैं हर एक Current affairs कवर कराता हूं और वहां इसके अलावा आपको जीएस भी कवर कराता हूं दोस्तों, ताकि आपकी तैयारी पूरी हो सके। आप इसकी pdf हमारे एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करिएगा और इस प्रकार से हमारा एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। टेलीग्राम से भी आप जुड़ सकते हैं। और दोस्तों पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो थोड़ा सा प्यार आप दिखा सकते हैं सब्सक्राइब करके और शेयर करके, लाइक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। ज़रूर लिखिए और किस टॉपिक पे आप डिस्कशन चाहते हैं, चैनल आपका है, हम आपके हैं। तो दोस्तों अब चलने का समय हो गया, इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।